अभाज्य गुणनखंडन द्वारा लघुत्तम समापवर्त्य ज्ञात करें। तो क्वेश्चन नंबर पहला है पाँच कौमा दस, यानी पाँच और दस का अभाज्य गुणनखंड द्वारा लघुत्तम समापवर्त्य ज्ञात करना। तो देखिए पाँच का हम पहले अभाज्य गुणनखंड करते हैं, तो पाँच देखिए खुद ही अभाज्य संख्या है, तो ये तो अपने आप से ही लगेगा सिर्फ, और एक से लगेगा, ठीक है। तो देखिए सब ये अभाज्य संख्या से लगाना है, यानी अभाज्य गुणनखंड करना है तो अभाज्य संख्या से ही लगाना होगा। तो एक तो अभाज्य संख्या है नहीं, इसीलिए पाँच से लगाएंगे। तो देखिए एक बार में लगेगा, ठीक है। अब दस का देखिए करते हैं, तो दस का अभाज्य गुणनखंड दो से पहले लग रहा है, दो क्या है अभाज्य संख्या, दो पच्चीस दस, तो अब नहीं लगेगा क्योंकि पाँच अभाज्य संख्या है। तो पाँच बराबर लिखेंगे हम पाँच, और दस बराबर क्या लिखेंगे, दो गुने पाँच। देखिए एक अभाज्य संख्या नहीं है इसलिए हम उसको नहीं लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि अभाज्य गुणनखंडन में सिर्फ अभाज्य संख्या लिखना है। तो देखिए एक ना तो अभाज्य संख्या है ना ही भाज्य संख्या है, ठीक है। तो देखिए पाँच बराबर पाँच हो गया, दस बराबर दो गुने पाँच। अब यहाँ पे लघुत्तम समापवर्त को हम ल स से लिख सकते हैं। तो लघुत्तम समावर्त देखिए किस तरह निकलेगा, तो पाँच देखिए पाँच इसमें भी है इसमें भी है, ठीक है। तो अभाज्य संख्या बस देखना है हमें कि कौन अभाज्य संख्या जितना बार रहे उसको सबको गुना कर देना है, ठीक है। ये नहीं देखना कि दोनों में रहे या ना रहे, ठीक है, ये भी ना देखना है, क्योंकि ये सिर्फ हम महत्तम समावर्त में देखते थे कि दोनों में है कि नहीं, लेकिन यहाँ पे सिर्फ अभाज्य संख्या देखना है। तो देखिए यहाँ पे पाँच है तो पाँच लिखेंगे, और दो भी क्या है अभाज्य संख्या, एक बार गुना हो रहा है, पाँच भी एक बार हो रहा है गुना, यहाँ भी इसके दस में भी एक बार है पाँच, इसमें भी एक बार है पाँच, ठीक है। तो दोनों को हम लिखेंगे, जो जो दोनों में भी है और अकेले में भी है। देखिए दो सिर्फ इसमें है उसको भी लिखेंगे, और पाँच दोनों में तो उसको भी लिखेंगे। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, देखिए पाँच गुने दो बराबर दस, यानी लघुत्तम पाँच और दस का लघुत्तम समावर्त कितना आ गया, दस। तो इस तरह हम इसको हल करेंगे। जैसे देखिए हमें यहाँ पे समझाया है, यहाँ चालीस तीस का लघुत्तम संख्या ज्ञात किया है, तो देखिए चालीस का अभाज्य गुणनखंड दो गुने दो गुने दो गुने पाँच, तीस का अभाज्य गुणनखंडन दो गुने तीन गुने पाँच। तो देखिए अब चालीस और तीस का लघुत्तम समावर्त कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे विधि देखते हैं। यहाँ हम देखते हैं कि कोई अभाज्य गुणनखंडन सबसे अधिक कितनी बार आया है।
यानी कोई भी अभाज्य गुणनखंड कितनी बार आया है उसको लिख देंगे। तो देखिए दो गुने दो गुने दो यहाँ पे लिख दिया है, दो गुने दो गुने दो, तीन बार आया है दो, यहाँ पे एक बार आया है, तो बस जितनी बार जिसमें ज़्यादा है उसको लिख देना है। और फिर तीन भी है, देखिए तीन एक बार है सिर्फ, तो उसको भी लिखना है, और पाँच को भी, उन्हें एक साथ लिखकर गुना करते हैं। यहाँ दो अधिक से अधिक तीन बार, तीन एक बार और पाँच एक बार आया है, ठीक है। तो जो भी अभाज्य गुणनखंड सबसे ज़्यादा बार है जिस अंक का उसको लिखना है, और फिर जो बच गया उसको भी लिख देना है। तो सबको गुना कर देना है। तो इसका लघुत्तम समावर्त कितना हो जाएगा, 120। तो लघुत्तम समापवर्त होता क्या है, देखिए पाँच और दस का दस आया है लघुत्तम समावर्त, यानी पाँच से भी दस विभाज्य है और दस से भी दस क्या है, विभाज्य है। तो देखिए पाँच से भी दस कट जाता है, पाँच दूनी दस, और दस से एक बार में दस कटता है, विभाज्य हो जाता है। तो देखिए सबसे छोटा, तो लघुत्तम समापवर्त का मतलब होता है सबसे छोटा सर्वनिष्ठ अपवर्त, यानी सबसे छोटा सर्वनिष्ठ, यानी दोनों जितना भी संख्या है उन सब का अपवर्त, अपवर्त मतलब विभाज्य होता हो दोनों से, यानी जितना भी संख्या का हम लघुत्तम समवर्त निकालें सबसे सबसे छोटा संख्या हो जो दोनों से विभाज्य होता हो। जैसे देखिए पाँच और दस से तो बीस भी विभाज्य होता है, तो हम बीस क्यों नहीं लिखें, क्योंकि सबसे छोटा दस है, दस ही है जो दोनों से विभाज्य होता है, इससे और कोई छोटा संख्या नहीं है जो दोनों से विभाज्य हो सके, ठीक है। जैसे तीस भी देखिए पाँच और दस से तीस भी विभाज्य होता है, चालीस भी होता है, लेकिन वो सबको नहीं लिखना है। सबसे छोटा संख्या जो दोनों संख्याओं से विभाज्य होता हो या जितना भी संख्या दिया हुआ उन सबसे विभाज्य होता है सबसे छोटा संख्या, तो इसका हिंदी क्या होता है, सबसे छोटा सर्वनिष्ठ अपवर्त, ठीक है। अब देखिए दूसरा, दूसरा है बारह और अठारह का हमें निकालना है। तो बारह का पहले हम गुणनखंड करेंगे। देखिए बारह गुणनखंडन विधि से ही निकालना है, तो देखिए दो से लग रहा है, दो सबसे छोटा अभाज्य संख्या है, तो दो से देखिए लग रहा है ये दो छक बारह, फिर दो से लग रहा है दो तिया छः। अब देखिए तीन खुद ही अभाज्य संख्या है तो ये किसी से नहीं लगेगा अपने आप और एक को छोड़ करके। वह अठारह को हम अभाज्य गुणन खंडन करेंगे, तो देखिए दो नमा अठारह, नौ तीन से लगेगा, दो से तो लगेगा नहीं, तो तीन तिहाई नौ, तीन क्या है अभाज्य संख्या। तो देखिए हम यहाँ पे लिखते हैं बारह बराबर क्या आ गया, दो गुने दो गुने तीन, और अठारह बराबर क्या आ गया, दो गुने तीन गुने तीन। अब देखिए इसका लघुत्तम समापवर्त कितना हो जाएगा, तो देखिए दो इसमें है अभाज्य संख्या, इसमें भी है दो और इसमें भी है दो, तो सबसे ज़्यादा बार दो इसमें देखिए अभाज्य गुणन खंडन हुआ है दो बार, देखिए दो का दो बार इसमें गुना हुआ है तो इसको लिखेंगे, ज़्यादा बार जिसमें गुना हो रहा है उसको लिखेंगे, ठीक है, एक को नहीं लिखेंगे, यानी जि, जितना सबसे ज़्यादा बार जो हुआ है उसको लिखेंगे। और तीन देखिए एक बार यहाँ है लेकिन यहाँ पे दो बार है, तो दो बार को लिखेंगे, यानी ज़्यादा बार को हमें लिखना है, ठीक है। और कोई संख्या नहीं है दो और तीन के अलावा, तो दो में भी सबसे ज़्यादा बार को ही लिखना है और तीन में भी सबसे ज़्यादा बार जहाँ गुना हुआ है जिसमें भी, ठीक है। तो देखिए दो गुने दो गुने तीन गुने तीन इसका लघुत्तम समावर्त हो जाएगा, तो दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा छत्तीस। तो देखिए छत्तीस संख्या जो है बारह और अठारह से विभाज्य होता है और छत्तीस सबसे छोटी संख्या है जो बारह और अठारह से दोनों से विभाज्य हो जाएगा, बारह तिया छत्तीस, अठारह दूनी छत्तीस, यानी छत्तीस से छोटा कोई संख्या नहीं है जो दोनों से विभाज्य हो जाए, ठीक है। इस तरह हमें लघुत्तम समापवर्त समझना है। तीसरा है अठारह कौमा सत्ताईस। तो देखिए अठारह कौमा सत्ताईस है, तो पहले हम गुण अभाज्य गुणन खंडन करते हैं अठारह का, तो तो देखिए दो से लगेगा, दो नंबर अठारह, फिर तीन से लगेगा, तीन तिहाई नौ। अब नहीं होगा क्योंकि तीन अभाज्य संख्या है। अब देखिए सत्ताईस को हम अभाज्य गुणन खंडन करेंगे तो तीन से लगेगा, दो से तो लगेगा नहीं, तो तीन नंबर सत्ताईस, फिर तीन से तीन तिहाई नौ। तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे अट्ठारह बराबर कितना आ गया, दो गुने तीन गुने तीन, और सत्ताईस बराबर कितना आ गया, तीन गुने तीन गुने तीन। तो देखिए इसका लघुत्तम समापवर्त क्या हो जाएगा। अब इसमें हमें देखना है, देखिए दो सिर्फ अकेले हैं और कहीं भी नहीं है, तो बस दो लिख देंगे हम यहाँ पे। अब देखिए तीन गुने तीन यहाँ भी है, तीन गुने तीन यहाँ दो बार गुना हुआ है, तीन गुने तीन दो बार तीन आया है, यहाँ पे तीन बार तीन आया है, ठीक है। तो ज़्यादा बार को हमें लिख देना है, यानी तीन गुने तीन गुने तीन, और जो जो अकेले भी है उसको भी लिखना है, और जो जो दोनों में हो लेकिन दोनों में हो लेकिन सबसे ज़्यादा बार जहाँ गुना हो रहा है उसको लिख देना है। देखिए दोनों में तो तीन गुने तीन है, तीन गुने तीन यहाँ भी है, लेकिन यहाँ पे तीन बार गुना हुआ है, यहाँ पे दो बार, तो ज़्यादा बार को हमें लिख देना है। तो इसका आंसर हो जाएगा दो तिया छः, छः तिया अठारह, अठारह तिया चौवन, यानी चौवन लघुत्तम समापवर्त हो जाएगा किसका, अठारह और सत्ताईस का। तो इस तरह हम इसको हल कर लेंगे।
अब क्वेश्चन नंबर चार, बीस कौमा तीस। तो देखिए पहले हम बीस का अभाज्य गुणनखंड करते हैं, तो दो से लगाएंगे, दस दूनी बीस, दो पचे दस, अब नहीं लगेगा, तीस, पंद्रह दूनी तीस, तीन पचे पंद्रह, ठीक है। तो देखिए अब लिख लेते हैं, बीस का क्या हो गया, दो गुने दो गुने पाँच, पाँच दूनी दस, दस दूनी बीस, तीस का क्या हो गया, अभाज्य गुणनखंड दो गुने तीन गुने पाँच, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस। अब देखिए लघुत्तम समापवर्त बराबर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे देखिए पहले दो में देख लेते हैं, तो दो यहाँ पे दो बार गुना हुआ है, यहाँ पे एक बार, ठीक है। तो ज़्यादा बार को हमें लिखना है, तो दो गुने दो इसको लिख लेंगे ज़्यादा बार को। अब देखिए पाँच है यहाँ एक बार, यहाँ भी एक बार, तो इसको भी लिख लेंगे, एक बार गुना हुआ दोनों जगह तो उसको भी लिख लेना है। तीन यहाँ पे देखिए एक बार गुना हुआ है, इसमें है ही नहीं, तो तीन को भी लिख लेना है। तो दो दूनी चार, चार पचे बीस, बीस तिया साठ, यानी बीस और तीस का लघुत्तम कितना हो जाएगा, देखिए बीस और तीस का लघुत्तम हो जाएगा साठ। तो इस तरह हम इसको भी हल कर लेंगे।